Hello friends, this is Divya, welcome back to my channel wellness and food. आज हम बनाएंगे ब्रेड पकौड़े और इस ब्रेड पकौड़े का टेस्ट आपको बिल्कुल वैसा ही लगेगा जैसे जब हम ट्रेन में ट्रैवल करते हैं तो जो हमें रेलवे स्टेशन पर मिलता है, बिल्कुल उसके ही जैसा ही आपको bread Pakoda लगेगा। इस ब्रेड पकौड़े में हमने सोडा, बेकिंग पाउडर कुछ भी यूज़ नहीं किया है, फिर भी ये ब्रेड पकौड़े बहुत एकदम मार्केट स्टाइल बने हैं। तो चलिए फ्रेंड्स देखते हैं इन ब्रेड पकौड़ों को कैसे बनाया जाता है। ब्रेड पकौड़े बनाने के लिए मैंने यहाँ पे पांच मीडियम साइज़ के बॉइल्ड पटेटो लिए हैं और इनको मैं मैशर की हेल्प से मैश कर लेती हूँ। आप चाहें तो अपने हाथों से या फोक से भी मैश कर सकते हैं। यहाँ पर आलू मैंने मैश कर लिए हैं, इसमें मैं डाल देती हूँ कुछ मसाले। तो सबसे पहले मैं इसमें डाल रही हूँ स्वाद अनुसार नमक। तो नमक आप जितने ब्रेड पकौड़े बना रहे हैं उस हिसाब से इसमें डाल दीजिएगा। वन फोर्थ टी स्पून हींग यानी कि एसफटेडा, हाफ टी स्पून जीरा पाउडर। मसालों की क्वांटिटी आप अपने हिसाब से कम या ज़्यादा कर सकते हैं। इसी के साथ मैं इसमें डाल देती हूँ हाफ टी स्पून गरम मसाला पाउडर, हाफ टी स्पून ही डाल देती हूँ हल्दी पाउडर यानी कि टर्मरिक पाउडर और उसी के साथ थोड़ा सा मैंगो पाउडर, आधी चम्मच से थोड़ा सा ज़्यादा सूखा धनिया पाउडर, साथ ही थोड़ा सा कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर। अगर आप हरी मिर्च खाते हैं तो आप इसमें महीन काटकर हरी मिर्च भी डाल सकते हैं। इन सभी मसालों और आलू को अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। इसको हम मिक्स भी करते चलेंगे और अगर कोई मोटा पीस आलू का दिखेगा तो उसको साथ-साथ हम मैश भी करते चलेंगे ताकि कोई भी मोटा पीस आलू में नहीं रहेगा। ये यहाँ पर अच्छे से मिक्स हो गया है, इसको साइड में रख देते हैं। चलते हैं आगे के प्रोसेस की तरफ। यहाँ मैंने लिया है एक कप बेसन, इसमें मैं थोड़ा-थोड़ा पानी डाल के इसका एक बैटर बना लेती हूँ। पानी डालते वक्त आपको एक बात का ध्यान रखना है, पहले थोड़ा पानी डालना है, फिर उसको मिक्स करना है, फिर दोबारा थोड़ा पानी और डालना है, फिर उसको मिक्स करना है। एक साथ पूरा पानी नहीं डालना है, नहीं तो बेसन में लम्स पड़ सकते हैं। बेसन हमको बिल्कुल लम्स फ्री चाहिए, तो उसके लिए आपको पानी थोड़ा-थोड़ा करके ही डालना पड़ेगा और डालते भी जाना है और मिक्स भी करते जाना है। जैसा आपको वीडियो में दिख रहा होगा, मैं इसमें पानी पहले थोड़ा-थोड़ा करके डाल रही हूँ, फिर उसको मिक्स कर रही हूँ, एक साथ पानी नहीं डाल रही हूँ। तो इसी तरीके से आप इनिशियली इसमें थोड़ा-थोड़ा करके पानी डालिएगा, फिर इसको मिक्स कीजिएगा। हमने जो बेसन का बैटर बनाया है इसमें डाल देंगे स्वाद के अनुसार नमक। इस बैटर को अच्छा कलर देने के लिए मैं इसमें डाल रही हूँ थोड़ी सी हल्दी और साथ ही में मैं इसमें डाल देती हूँ थोड़ी सी अजवाइन यानी कि कैरम सीड। इसको मैं हाथ से रब करके डाल रही हूँ।
क्योंकि बेसन डाइजेस्ट करने में थोड़ा सा हैवी होता है तो आप इसमें अजवाइन ज़रूर डालिएगा। अब इन सभी मसालों को बेसन में अच्छे से मिक्स कर लेते हैं और हम मसालों को भी मिक्स करेंगे। साथ ही इस बेसन को कम से कम एक मिनट के लिए इसी तरीके से फेंटेंगे भी। फेंटने से क्या होगा, हमारे ब्रेड पकौड़े बहुत अच्छे बनेंगे। आप इसमें बेकिंग सोडा या बेकिंग पाउडर बिल्कुल मत डालिएगा, बस इसको एक मिनट इसी तरीके से फेंटते रहिएगा। और कंसिस्टेंसी आपको कुछ इस तरीके की रखनी है, बहुत ज़्यादा ना थिक, बहुत ज़्यादा ना वाटरी, आपको जैसा वीडियो में दिख रहा है बिल्कुल उसी तरीके की कंसिस्टेंसी रखनी है आपको। सोडा डालने से क्या होता है, जो ब्रेड पकौड़े होते हैं वो ऑयल को ज़्यादा एब्जॉर्ब कर लेते हैं, तो आप इसमें सोडा मत डालिएगा, बस इसको इसी तरीके से एक मिनट के आसपास बस फेंट लीजिएगा। आपके बेसन के पकौड़े बहुत अच्छे बनेंगे इस ट्रिक से। तो चलिए ये यहाँ पे फिट गया है, चलते हैं आगे के प्रोसेस की तरफ। बैटर को कवर कर देते हैं और साइड में रख देते हैं रेस्ट करने के लिए, तब तक हम आगे का प्रोसेस कर लेते हैं। यहाँ मैंने ली है दो वाइट ब्रेड, आप चाहें तो ब्राउन ब्रेड भी ले सकते हैं। इसके कॉर्नर्स को मैं नहीं हटा रही हूँ, आप चाहें तो कॉर्नर्स भी हटा सकते हैं। और इसके ऊपर जो हमने अपना आलू का मसाला बनाया था, स्पून की हेल्प से उसको हम इवनली इस पर लगा देंगे। बहुत ज़्यादा ना मोटा लगाएंगे, बहुत ज़्यादा ना पतला, कुछ इस तरीके से जैसा आपको वीडियो में दिख रहा है इस तरीके से पूरी ब्रेड पर हम अच्छे से आलू की लेयरिंग लगा देंगे।
ये यहाँ पर मैंने पूरी आलू की लेयर ब्रेड पर इवनली लगा ली है और इसके ऊपर मैं लगा देती हूँ ये दूसरा वाला ब्रेड और इसको हल्का सा प्रेस कर देते हैं, ज़्यादा नहीं, बस थोड़ा सा ही इसको प्रेस करना होता है।
इसको हल्का सा प्रेस करने से क्या होगा कि ये जो दोनों ब्रेड हैं ये अच्छे से स्टिक हो जाएंगी। अब मैंने एक ले लिया है पिज़्ज़ा कटर, अब मैं इसको हाफ कर देती हूँ। तो आप चाहें तो इसको ट्रायंगल शेप में भी हाफ कर सकते हैं और चाहें तो आप इसको रेक्टेंगुलर शेप में भी हाफ कर सकते हैं। तो यहाँ पे ये ब्रेड मैं रेक्टेंगुलर शेप में हाफ कर लेती हूँ कुछ इस तरीके से। तो यहाँ ये हमारे दो पीसेस बन के रेडी हो गए हैं। इसी तरीके से मैं और भी पीसेस बना के रेडी कर लूँगी। इन पीसेस को भी हल्का सा प्रेस कर दीजिएगा इस तरीके से। ये जो दूसरा वाला पीस मैंने रेडी किया है ब्रेड पकौड़े का, इसको मैं ट्रायंगल शेप में कट कर लेती हूँ। तो आप चाहें इनको ट्रायंगल चाहे तो रेक्टेंगुलर किसी भी शेप में कट कर सकते हैं। तो इसको भी हम हल्का हल्का सा प्रेस कर देते हैं इस तरीके से। यहाँ मैंने चार पीसेस बना के रेडी कर लिए हैं। चलते हैं आगे के प्रोसेस की तरफ। जितने हमने अपने ब्रेड के पीसेस रेडी करे थे उतने में बेसन भी फूल के सेट हो गया है। एक तरफ मैंने ऑयल चढ़ा दिया है और फ्लेम को मीडियम किया हुआ है और एक तरफ मैंने ले लिया है ये बेसन का बैटर। इस बैटर में हम कुछ इस तरीके से इस ब्रेड को डिप करेंगे। पहले आगे और पीछे से डिप करेंगे, फिर कॉर्नर्स को इसमें डिप करेंगे। और ये जो हमारा ऑयल है इसमें इसको हम डाल देंगे, आराम से डालेंगे, बहुत ज़्यादा ऊपर से नहीं डालेंगे।
आपको इस ऑयल को पहले अच्छे से गर्म करना है और फिर फ्लेम को मीडियम कर देना है। इसको हमको मीडियम फ्लेम पर ही सेकना होता है। इसी तरीके से मैं दूसरा bread Pakoda भी डाल देती हूँ। पहले आगे पीछे से कोट कर लेते हैं और फिर अब हम इसको कॉर्नर से कोट कर लेंगे। एक्स्ट्रा बेसन हटा देंगे और मीडियम फ्लेम पर इसको हम ऑयल में आराम से डाल देंगे, बहुत ज़्यादा ऊपर से नहीं डालेंगे। अब हम इसको मीडियम फ्लेम पर नीचे से थोड़ा सा सिकने देंगे, एक साथ डालकर इसको नहीं टर्न करेंगे तुरंत। मीडियम फ्लेम पर इस ब्रेड पकौड़े को नीचे से सिकने देंगे। जब ये नीचे से थोड़ा सा गोल्डन ब्राउन हो जाएगा तभी हम इसको टर्न करेंगे और एक स्पून की हेल्प से ऊपर थोड़ा सा ऑयल डाल देंगे इस तरीके से। इससे क्या होगा, ऊपर की लेयर को जब हम टर्न करेंगे तो वो नीचे जाके स्टिक नहीं होगी। इनको नीचे से सिके हुए थोड़ा सा टाइम हो गया है, चलिए इनको टर्न करके चेक कर लेते हैं। तो यहाँ मैं दोनों ही ब्रेड पकौड़े को टर्न कर देती हूँ और टर्न करने के बाद इसको दूसरी साइड से भी थोड़ा सा लाइट ब्राउन होने तक सेक लेते हैं। तो यहाँ इस ब्रेड पकौड़े को मैंने टर्न कर दिया है। इसी तरीके से मैं दूसरा bread Pakoda भी टर्न कर देती हूँ और मीडियम फ्लेम पर इसको नीचे की साइड से भी अच्छे से हम सेक लेते हैं। फ्लेम को मीडियम ही रखना है। तो यहाँ पर मैंने इन ब्रेड पकौड़े को सेक कर रेडी कर लिया है। आप देखिए, इनको हमें बहुत ज़्यादा ब्राउनिश नहीं करना होता है। इनका कलर हमको हल्का सा येलोइश ही रखना रहता है, क्योंकि अगर आप इसको बहुत ज़्यादा ब्राउन करेंगे तो जो ब्रेड पकौड़े हैं उसमें कड़वेपन का टेस्ट आ जाएगा। तो इसी तरीके से मैं और भी ब्रेड पकौड़े सेक के रेडी कर लेती हूँ। फ्रेंड्स, यहाँ पर मैंने ब्रेड पकौड़े बनाकर रेडी कर लिए हैं और आप देखिए ये कितने अच्छे बने हैं और इनको मैंने टमाटो केचप के साथ सर्व किया है। आप चाहें तो इनको ग्रीन चटनी के साथ भी सर्व कर सकते हैं या चाय के साथ प्लेन भी खा सकते हैं। वीडियो अगर अच्छा लगा हो तो चैनल को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.